अच्छा जी पिछले कुछ लेसंस के अंदर हम लोग ने फोटोग्रफी के हवाले से काफी डिटेल में डिसकेशन की हम लोगों ने ये देखा कि फोटोग्रफी ग्राफिक डिजाइन में कितना important role play करती है और images और photograph कितने ज़्यदा important होते हैं हमारा message convey करने के लिए design के अंदर अच्छा इसी तरह से मैंने आप लोगों को कुछ ऐसी websites के बारे में भी बताया है जिन से आप royalty free images वो बहुत असानी के साथ download कर सकते हैं और अपने designs के अंदर इस्तमाल कर सकते हैं इस lesson के अंदर मैं आप लोगों को एक और बहुत important और चोटी सी tip देने वाला हूं इस lesson में हम लोग ये discuss करने वाले हैं कि हम लोग Google से images किस तरह से download कर सकते हैं अपने designs के अंदर इस्तमाल करने के लिए और इसके लावा वो कौन सी important बाते हैं जिनका हमें पता होना चाहिए जब हम Google पे images search कर रहे हूं और चलें फिर चलते हैं और देखते हैं कि हमारे पास कौन से tools available है Google में images search करने के लिए अचा देखें गूगल के उपर जब आप कोई भी image search करने लगते हैं अपने किसी भी design से relevant तो सबसे पहले जो एक important बात है वो है keyword जनाब आप जब भी कोई भी image search कर रहे हैं तो definitely आपको अपने topic से relevant images सही होते हैं और relevant images ढूणने के लिए आपको उस topic से related कोई keyword जो है वो add करना पड़ता है Google के उपर मिसाल के तोर पे अगर आप कोई ऐसा poster या brochure design कर रहे हैं जो tourism से related है और आपको landscape के images चाही है तो definitely आप क्या लिखेंगे आप Google के उपर जाके type करेंगे landscape और उसके बाद आप images वाला ये जो tab है इसको आप click कर देंगे अब यह आप देख सकते हैं कि आपके सामने इस सुक जो है वो landscape के हवाले से काफी सारे images जो है वो आ गए हैं इसी तना से अगर किसी specifically किसी भी country के landscape आपको search करने है तो आप यहाँ पर आगे उस country का नाम भी जो है वो type कर सकते हैं अच्छा यह जो keywords हैं इसके हवाले से आप पे मैंने landscape search की है keyword के तोर पे और नीचे कुछ और keywords उसी से relevant मेरे पास आगे हैं जैसे के wallpaper, photography, beautiful, painting, garden, etc. तो अगर मैं यहाँ पे landscape के आगे for example पाकिस्तान टाइप करता हूँ तो यह पाकिस्तान का landscape आगया और यह देखें कुछ ऐसे helping keywords आगे नीचे जो के मुझे support कर रहे हैं मेरा image ढूंडने के लिए जैसे के rural, पंजाब, कश्मीर, नौर्ट, सवाथ वैली, etc. यानि आप इन tabs के उपर click करके इसको open करेंगे तो आपको पाकिस्तान के इन खास areas या इन खास चीजों के हवाले से landscape के images जों हैं वो आपको असानी से मिल जाएंगे. अच्छा मैं फिलह इसका button है, यह हम आम तोर पे ignore कर देते हैं जबके यह बहुत ज़दा important है. अच्छा जी, यहां पे sizes available हैं, सबसे पहली option है sizes की, लेकिन sizes की options discuss करने से पहले और या बाकी चीज़ें discuss करने से पहले, मैं आप लोगों को यहां पे यह सबसे important जो option है, यह बताना चाहता हूँ, यह है usage rights की, देखें जब भी आप किसी भी design के लिए images सर्च कर रहे होते हैं, कोशिश करें कि आप वो images Google से लें, जो के copyrighted ना हूँ, यानि के आपको in future, उन images के हवारे से कोई भी claim ना कर सके कि भी आपने हमारे images क्यों use किये, तो actually होता क्या है, गूगल के उपर, यहां पे different websites के हवाले से images हैं, वो Google का spider सर्च करके यहां पे हमारे पास thumbnails के तोर पे रख देता है, तो लहाजा हमारे पास यहां पे एक जो option है, यह tools के अंदर यह है usage rights की, अच्छा इसके उपर अगर आप click करें तो देखें, दो main categories है, usage rights के हवाले से, जो सबसे उपर है, यह है commercial use के ल वो images आजाएंगे, जो के आप modify करके इस्तमाल कर सकते हैं, ठीक है, इसी तरह से, यहां पे वो images आजाएंगे, जो के आप modify किये बगार भी इस्तमाल कर सकते हैं, label for reuse में, अच्छा इसी तरह से, label for non-commercial use with modification, and again, label for non-commercial reuse, चाहे आप इसको modify ना करें, आप सिर्फ non-commercially इस image क use कर सकते हैं, तो यह दो basic categories हैं, एक commercial और एक non-commercial, और हमारी कोशिश होनी चाहिए, कि हम जो है वो, ऐसे images use करें, जिनके उपर किसी किसम के copyrights ना हों, अच्छा जी, यहां पर अगर label for reuse पे आते हैं, तो एक और चोटी सी tip मैं आपको देता चलूं, मजीद chances avoid करने के लिए, क इसके लिए एक चोटी सी tip यह है, कि आप यहां से, for example, किसी भी एक image को open करें, और उसकी website पे, यानि कि actual उस source पे जाएं, जहां पे वो image है, वो actually available है, तो यहां पे यह image है, मैं open करके देखता हूं, तो यह लिखावाजी, free download, यानि कि यह freely download करने के लिए, और इस्वाल करने के लिए available है, so I am safe to use this image for my design, तो इस चीज़ को आप लोगों ने कोशिश करनी है, follow करें, अच्छा जी इसी तरह से, हमारे पास यहां पे कुछ और options हैं, जैसे कि size की option है, large पे मैं click करता हूं, तो आप large images हैं, वो search कर सकते हैं, इसी तरह से मजीद options हैं, यह आप खुछ से explore की मीडियम images आप ढूंड सकते हैं, icon size के छोटे images आप ढूंड सकते हैं, larger than के अंदर एक category दे दी गई है कि इतने size या इतने megapixel से ज्यादा large size के images अगर आप search करना चाहते हैं, तो आप यहां से आके different options हैं, इनको choose करके आप बहुत अच्छी quality के high quality के images वो आप यहां से ढूंड सकते हैं, इसी तरह से exactly में आप किसी भी exact size के images वो आप search कर सकते हैं, अच्छी अगर हम आगे चलें तो यहां पर देखें, color की option है, full color images अवेलिबल हैं, इसके लावा black and white images अवेलिबल हैं, यह देखें black and white landscape आ गया है, इसी तरह से किसी खास color की domination वाला image अगर आप को जिसा ही मैंने green पर click किया है, तो यहां पर देखें, green dominated by green वाले images आगे हैं, जिन मैं green ज्यादा dominate कर रहा है, अच्छा जी, इसी तरह से आगे हमारे पास type है, यह type समझाने के लिए मैं यहां पर अपना keyword जो है वो change करता हूँ, दोस्तों यहां पर मैं लिखता हूँ men suiting, यह जिसना आप कोई कार्टों, करेक्टर वगरा ढूंडना चाह रहे हैं या कोई ऐसी चीज जो कि आपको clip art के तोर पर चाहिए, तो वो आप यहां से सर्च कर सकते हैं, इसी तरह line drawing के अंदर आप कुछ भी ढूंड सकते हैं, और अगर कोई आपको animated image चाहिए, तो वो भी आप type वाले portion में से आप select कर सकते हैं, इसके अलावा जी time की एक option है, यानि कि आपके सामने है कि अगर past 24 hours में जो update हुए है images गूगल पे, आपके keyword के हवाले से, वो आपके पास आ जाएंगे, इसी तरह पिछले एक week, पिछले एक month, या पिछले एक साल में, आपके keyword के हवाले से, जो images अपलोड हूएं, वो आ जाएंगे, तो ये different time के हवाले से भी options यहाँ पे दी गई है, अचा जी इसी तरह यहाँ पे यहाँ पे यह देखें, more tools है, more tools के अंदर show sizes की एक option है, यह क्या करती है कि यहाँ पे images के जो thumbnails आपको नज़र आ रहे हैं, इनके left bottom area में, आपको हर image का actual size नज़र आ जाजएगा, तो आपको ढूंडने की जूरत नहीं पड़ेगी कि यह जो image मैं use करने जा रहा हूँ, यह किस size का image है, इस तरह से मैं इसको अप clear करता हूँ, तो यह simple tool का वाली option है, जो क्या आपने use करनी है हमेशा Google पे images को search करते हुए, इस lesson के अंदर हम lesson में tip सीखी है, यह आप लोगों के लिए बहुत ज़दा आगे चलके काम आएगी, और आप लोगों के इससे फाइदा उठाएंगे, अब आप लोगों ने करना यह है कि जब भी आप लोग कोई भी image ढूंड रहे हो, तो आपने Google पे images सर्च करते हुए, इन तमाम options और इन मैंने आपको इस lesson में बताई हैं, इन्शाला ताला आने वाले lesson में graphic design के हवाले से किसी नए concept के साथ मुलागात होगी,